नमस्कार प्यारे दोस्तों, आपके अपने चैनल PCS Vani में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। जैसा कि पता है दोस्तों, CTET के एग्ज़ाम, ठीक है, CTET के एग्ज़ाम 28 दिसंबर से प्रारंभ हो रहे हैं, ठीक। उसी को दृष्टि में रखते हुए आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चनों का हम रिवीजन करवा देते हैं और अन्य जो मटेरियल है आपको प्रोवाइड किया जाएगा CTET से संबंधित। अतः आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए और हमारे इस चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए अगर आप नए हैं, ठीक है। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं CTET 2012 में जो पेपर हुआ था, ठीक, 2012 में पेपर हुआ था, उससे संबंधित प्रश्न देखते हैं। ये दोस्तों होगा, पहला भाग है Child Development and Pedagogy संबंधित होगा। आइए देखते हैं, पहला प्रश्न है, जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य है, आपके आंसर हैं यानी ऑप्शन है, बच्चों ने उत्तरों को सही तरीके से याद नहीं किया, बच्चों को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए थी, व्यवस्था फेल हुई है, बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है। आपको एक चीज़ बता दें, जब भी आप प्रश्न पत्र को हल करें, ठीक है, तो पहली बात क्वेश्चन को बिल्कुल मतलब अच्छे से पढ़ें और इसके अलावा आंसर हमेशा पॉजिटिव दें, आंसर हमेशा पॉजिटिव दें, नेगेटिव आंसर नहीं दें, ठीक, यानी आंसर वही दें। ये बहुत बड़ी बात है CTET से संबंधित जो भी अभ्यर्थी हमारे हैं, हमारे वीडियो जो देख रहे हैं, आप जब भी आंसर दो तो पॉजिटिव आंसर दो। जैसे इसमें है, अब देखिए बच्चे ने उत्तरों को सही तरीके से याद नहीं किया, ठीक, तो ये आंसर नहीं हो सकता। बच्चों को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए तो बिल्कुल नहीं होता, नेगेटिव बात बोल रहे हैं, ट्यूशन लेनी चाहिए तो पास हो जाएगा, ये भी नहीं है, ठीक। बच्चा व्यवस्था फेल हुई है तो ये आंसर हो जाएगा आपका थर्ड, ठीक, यानी व्यवस्था फेल, यानी बच्चे को, बच्चा क्योंकि छोटा होता है, अगर आप उसको सही से पढ़ाया नहीं जाएगा, ठीक, तो वो पास कैसे होगा, तो ये, ये बिल्कुल पॉजिटिव आंसर है। बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है तो ये भी निगेटिव आंसर है। तो आप पॉजिटिव आंसर हमेशा से दीजिए, आपके क्वेश्चन बिल्कुल सही होंगे, उन क्वेश्चन को जो आंसर आपके सही होंगे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता, शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। अब क्या परिवर्तन, अगर शिक्षण के, देखिए अधिगम की बात हो रही है, ठीक, लर्निंग, अधिगम को आप जानते ही हो, जो शिक्षण से अधिगम पर, अधिगम पर बल देना यानी सीखने पर बल देने वाले परिवर्तन हो सकता है। क्या परिवर्तन हो सकता है? ऑप्शन है आपके, बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, रटने को प्रोत्साहित करके, अग्र शिक्षण की तकनीकें अपना करके और परीक्षा परिणामों को, ठीक है, परीक्षा परिणामों पर केंद्रित होकर के। अब देखिए निगेटिव आंसर पहले आप छांट दीजिए। रटने को देखिए, रटने पर प्रोत्साहन इस समय बिल्कुल नहीं दिया जा रहा, आप इसको हटा दीजिए। अग्र शिक्षा की तकनीकें अपना करके, देखिए ये भी नहीं होगा, अग्र मतलब आगे, ये भी नहीं होगा। शिक्षा की तकनीकी अपना करके, परीक्षा परिणामों पर केंद्रित, परीक्षा को परिणामों पर केंद्रित करके तो बिल्कुल निगेटिव है, ये भी नहीं होगा। बाल केंद्रित शिक्षा ऑप्शन आपका ए सही होगा, बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपना करके। देखिए जो इस समय शिक्षा पद्धति चल रही है वो बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति ही चल रही है, यानी बच्चों पर फोकस ज़्यादा किया जा रहा है। तो कभी भी ऐसा क्वेश्चन हो तो बाल केंद्रित जो है ऑप्शन उसका सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं, हमारा थर्ड क्वेश्चन है, बीजों का अंकुरण संकल-, संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है। बीजों का अंकुरण, ठीक है, संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है। क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़िए हमेशा जब भी आप जो है पेपर दे रहे हों। अब ऑप्शन आप देखिए, विद्यार्थियों पर पौधे के बीज बोना और उससे अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना, पहला ऑप्शन है आपका, ठीक, जो आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन क्या था, विद्यार्थियों द्वारा पौधों के बीजों को बोना और उसके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना। नेक्स्ट बी क्वेश्चन है, यानी सेकंड, श्याम पट पर चित्र बनाकर और वर्णन करना, ठीक। थर्ड है बीज की वृद्धि के चित्र दिखाना और फोर्थ है विशद व्याख्या करना। तो देखिए दोस्तों, ये आप हमेशा याद रखिए, जब भी बच्चों से आप प्रयोगात्मक विधि से कोई भी चीज़ है आप प्रैक्टिस करके अगर कोई चीज़ करवाते हैं तो वो ज़्यादा कारगर होता है, ठीक। प्रयोग, जब प्रयोगात्मक विधि से कोई भी कार्य करवाया जाता है, आप बच्चों से ही प्रयोगात्मक विधि से कुछ करवाओगे तो उसको तुरंत याद हो जाएगा। तो ये देखिए, इसमें कह रहे हैं अगर बीजों का अंकुरण, कोई बीजों का अंकुरण करवाना है, एक संकल्पना दी जाती है शिक्षण के लिए, ठीक है, तो सबसे प्रभावी पद्धति क्या हो सकती है, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। विद्यार्थियों द्वारा पौधों के बीज को बोना, पहले बो दे और उसके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना। अवलोकन, जब अवलोकन करेंगे, अच्छे से निरीक्षण करेंगे तो ये पद्धति ज़्यादा कारगर होगी, ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। ओके दोस्तों, आगे चलते हैं। समावेशी शिक्षा की बात हो रही है यहाँ पर। समावेशी शिक्षा क्या है? कक्षा, ऑप्शन है कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है। सेकेंड है दाखिले संबंधित कठोर प्रक्रिया को बढ़ावा देती है। थर्ड है तथ्यों की शिक्षा ठीक से संबंधित है, तथ्यों की शिक्षा संबंधित है। फोर्थ है हाशिए पर स्थित वर्गों से शिक्षकों को सम्मिलित करने से संबंधित है। देखिए आप ये ऑप्शन आप देख लिए हैं, अब आपको बताने हैं क्या ऑप्शन सही होगा। देखिए दोस्तों, समावेशी शिक्षा क्या है आपको पता? समावेशन, समावेशन का मतलब ही होता है दोस्तों सबको साथ लेके चलना, ठीक। यानी जब सबको आप साथ लेके चलोगे तो इसमें विविधता ज़रूर होगी, यानी हर तरह के लोग होंगे। हम सबके साथ अगर हैं तो उसमें हर तरह के लोग होंगे। तो समावेशी शिक्षा में ये जोर दिया जाता है कि आप कमज़ोर वर्ग के भी अभ्यर्थियों को, ठीक है, और जो मजबूत है यानी मतलब अच्छा विद्यार्थी है, ठीक है, दोनों को जो है आप साथ में लेकर के ज़रूर चलिए, ठीक है। जो पढ़ने में कमज़ोर है और जो पढ़ने में अच्छा है, दोनों को साथ में शिक्षा दी जाती है इसमें। और जो दिव्यांग हैं, ठीक है, उनको अलग से नहीं मतलब शिक्षा दी जाती, उनको भी साथ में शिक्षा दी जाती है। तो विविधता होती है ना, तो ये ऑप्शन ए सही होगा, विविधता का उत्सव मनाती है, यानी विविधता की बात होती है समावेशी शिक्षा में। और तो हो, कोई हो ही नहीं, नेगेटिव है सब आंसर। दाखिले संबंधित कठोर कठोर प्रक्रिया हो ही नहीं सकती कभी कभी भी कठोर संबंधित कोई वर्ड आए उसको आप नकार दीजिए। नेगेटिव हमने कहा नेगेटिव वर्ड आए तो उसको देखिए, शिक्षा पद्धति में कठोर शब्द का यूज नहीं, लचीलापन है। जो शिक्षा पद्धति है दोस्तों 2009 के अकॉर्डिंग, उसमें लचीलापन होना चाहिए, ठीक है। रट जो रटन प्रणाली है उसको ख़त्म किया जा रहा है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं। 2000 देखिए जो शिक्षा नीति हमारी 2020 वाली भी है उसमें भी ये सारी चीज़ें बात की जा रही हैं, लचीलापन, रटने की रटने की प्रणाली को छोड़ा जाए, ठीक, और समझ विकसित की जाए, बच्चों में समझ विकसित करने की बात हो रही है, बाल केंद्रित शिक्षा की बात हो रही है। तो ये सारी चीज़ें आप याद रखो। तथ्यों की शिक्षा, शिक्षा तथ्य की बात नहीं है दोस्तों, ठीक है। तथ्य कभी हमेशा तथ्य की बात नहीं होगी, इसमें विस्तृत चीज़ों की बात होगी, हाशिए पर स्थित वर्गों से संबंधित, ठीक है, विश्लेषण की बात होगी, तथ्यों की बात नहीं से संबंधित है, तो ये हो ही नहीं सकता। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है? अब वस्तुनिष्ठ, ठीक है, इसकी बात हो रही है। अब आप देखते हैं क्या है वस्तुनिष्ठ। ये आंसर है आपके, जो ऑप्शन पहला है लघु उत्तरात्मक प्रश्न, मुक्त उत्तर वाला प्रश्न, सत्य या असत्य और निबंधात्मक प्रश्न। अब देखिए इसमें कोट वाले क्वेश्चन है, हाँ यही ऑप्शन आ, तो ऑप्शन कौन से आपके सही होंगे, आप जो है आंसर दीजिए कमेंट के माध्यम से। दोस्तों इसका आंसर होगा, आपका आंसर सी सही होगा, यानी थर्ड, ठीक। देखिए जब एक लाइन लिख करके, ठीक है, एक लाइन लिख करके या पूछा जाए है कि वाक्य सत्य है या असत्य, आप देखे होंगे एक लाइन लिखी रही होती है और ये पूछा जाता है कि वाक्य ये सत्य है या असत्य, तो ऐसे प्रश्न हमेशा वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में से आते हैं, ठीक है। हमेशा आप याद रखिएगा, सत्य असत्य की जब बात हो, सत्य असत्य पूछा जाए प्रश्नों में एक लाइन लिख करके, तो वो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है? प्रगतिशील शिक्षा की बात हो रही है, प्रोग्रेसिव मतलब एजुकेशन, ठीक है। अब ऑप्शन देखिए आप, केवल प्रस्तावित पाठ्य पुस्तकों पर आधारित अनुदेश, परीक्षाओं में अच्छे अंक प्राप्त करने पर बल, बार बार ली जाने वाली परीक्षाएं, समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन, ठीक है। देखिए दोस्तों, अभी थोड़ी देर पहले हम चर्चा किए थे जो शिक्षा, अभी जो आगामी शिक्षा पद्धति हमारी है, ठीक है, जो हमारी शिक्षा प्रणाली है, पहले की शिक्षा प्रणाली जो है उसमें बदलाव किए गए हैं, वो रटने पर मतलब जो है केंद्रित थी और बहुत सारी कमियां थी उनमें, ठीक। तो उसको प्रोग्रेसिव बनाने के लिए दोस्तों उसमें लचीलापन जोड़ा गया है, ठीक है। जो प्रोग्रेसिव शिक्षा होती है दोस्तों वो लचीलेपन को दर्शाती है, ठीक। तो समय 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 सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन होना चाहिए, ये आंसर आपका फोर्थ आंसर सही होगा। मतलब जो समय सारणी जो हो उस पर और बच्चों की बैठने की व्यवस्था में लचीलापन हो, ऐसी बात करती है प्रोग्रेसिव शिक्षा प्रणाली, शिक्षा पद्धति, ठीक है। ये विशेषता है इसकी दोस्तों। आगे चलते हैं। जब भी लचीलापन हो तो पॉजिटिव आंसर उसका होता है, आप याद रखिएगा हमेशा, ठीक। इसके बाद सेवन क्वेश्चन है हमारा, क्या है? एक शिक्षक प्रश्न पत्र बनाने के बाद यह जांच करता है कि क्या प्रश्न पत्र परीक्षण के विशिष्ट उद्देश्यों की परीक्षा ले रहे हैं। वह मुख्य रूप से प्रश्न पत्र की मतलब डैश डैश के बारे में चिंतित है। अब आपको यहाँ भरना है क्या आंसर यहाँ सही होगा। अब देखिए दोस्तों, आप जो है ये एन जो ऑप्शन उनको सुन लीजिए। संपूर्ण विषय वस्तु को सम्मिलित करना, प्रश्नों के प्रकार, विश्वसनीयता और वैधता की बात हो रही है। तो ऑप्शन आपके कौन से सही होंगे, आप आंसर दीजिए। तो इसका ऑप्शन सही होगा ए दोस्तों। जब भी देखिए एक शिक्षक प्रश्न पत्र बनाने के बाद यह जांच करता है कि क्या प्रश्न पत्र परीक्षण के विशिष्ट उद्देश्यों की परीक्षा ले रहे हैं, वह मुख्य रूप से प्रश्न पत्र की संपूर्ण विषय वस्तु को सम्मिलित करने के बारे में चिंतित है, ठीक। ये आंसर इसका होगा। जब भी कोई भी शिक्षक, ठीक है, प्रश्न पत्र बनाएगा तो उसका प्रथम उद्देश्य होता है दोस्तों संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करना, ठीक है। संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करेगा तभी वो प्रश्न पत्र बनाएगा, ठीक। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ए। आगे चलते हैं।
विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है, विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि, ऑप्शन आप सुनिए, शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्कणा नहीं करनी चाहिए, ठीक, बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं यह अप्रासंगिक है, शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं, एक शिक्षक को हमेशा कक्षा कक्ष के अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए। दोस्तों देखिए, यहाँ पर बात हो रही है विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र की। विवेचना करना मतलब किसी चीज़ का मतलब विश्लेषण करना, वैसी बातें हो रही हैं, शिक्षा शास्त्र संबंधित है। तो देखिए, पहला ऑप्शन जो आपका था, शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्कणा नहीं करनी चाहिए, तो ये ऑप्शन गलत। तर्क की बात जब यहाँ देख, तर्क नहीं करना चाहिए तो ये गलत। जब विश्लेषण होगा दोस्तों, विवेचना किसी चीज़ की होगी, मंथन होगा, तो उसमें तर्क जरूर आएगा। तो ये पहला ही आप देखिए, हमने कहा निगेटिव वाले को पहले आप हटा दीजिए, निगेटिव नहीं होता इसमें। बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं, यहाँ अप्रासंगिक है, ये भी निगेटिव की बात कर रही है, ठीक है, ये ऑप्शन निगेटिव की बात कर रहा है, ठीक। शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं। अनुभव और देखिए, विवेचना तभी हो पाएगी जब आप आपके अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होंगे। आ, आ, जो अगला ऑप्शन था आपका, एक शिक्षण को एक शिक्षक को हमेशा कक्षा कक्ष के अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए, ठीक। देखिए ये भी सही होता, कक्षा कक्ष अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए, ठीक होगा, यह पॉजिटिव है, ठीक है। लेकिन जो विवेचना शिक्षा शास्त्र की जो बात हो रही उसके संदर्भ में ये पॉजिटिव नहीं है, ठीक है, मतलब उसका आंसर नहीं है, तो इसका आंसर होगा थर्ड, ठीक। शिक्षार्थियों का अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण है। देखिए जो विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र है उसका यह मानना कि छात्र कोई भी कार्य या विषय को सीखने के लिए स्वयं क्रियाकलाप करे, ठीक है, वो स्वयं जो है क्रियाकलाप करे। ये भी देखिए, जब छात्र स्वयं क्रियाकलाप करेगा तो ज़्यादा सीखेगा, ठीक है। तो ऐसी मतलब जो है प्रणाली अपनानी चाहिए। चिंतन करे, तर्क करे, अपने अनुभवों को इस प्रकार से संगठित करे एवं सम, मतलब समायोजित करे, समंजन करे उसका, ताकि सीखने में प्रत्यक्ष लाभ हो सके। तो सीखने का उसको प्रत्यक्ष लाभ तभी हो सकेगा जब दोस्तों वो अपने अनुभवों को, अपने तर्क को, ठीक है ना, शेयर करेगा, अपने तर्क मतलब टीचर्स के साथ जो है अपने अनुभव को बांटेगा, तर्क करेगा, ठीक, और स्वयं से चिंतन करेगा, ठीक, क्रियाकलाप करेगा, तब ये जो है प्रत्यक्ष अनुभव, प्रत्यक्ष जो है लाभ उसको होगा, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं। निगेटिव आंसर हमेशा आप जो है जब भी ऑप्शन में कोई निगेटिविटी हो तो आंसर को आप कभी भी टिक मत करिएगा। जब आपको जैसे मतलब जो है वो भी करना है तो कभी लगाना हो तो निगेटिव वालों को हटा करके ही लगाइएगा। ओके, आगे चलते हैं।
पॉजिटिव वाला जो ऑप्शन होता है वो ज़्यादा सही होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से, विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर आधारित होता है? ठीक, इसके ऑप्शन हैं बाह्य परीक्षकों परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमता को बेहतर जानते हैं, किसी भी कीमत पर शिक्षार्थियों को अच्छे ग्रेड मिलने चाहिए, विद्यालय बाह्य परीक्षा निकायों की अपेक्षा ज़्यादा सक्षम है, और ऑप्शन है लास्ट, आकलन बहुत किफ़ायती यानी मितव्ययी होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए इसके आंसर क्या सही होंगे, आप कमेंट के माध्यम से हमें बताइए। आप सोचिए इसमें सबसे पॉजिटिव आंसर क्या हो सकता है। ठीक, विद्यार्थी ये देखिए विद्यालय आधारित आकलन की बात हो रही है। ठीक, जब विद्यालय में कोई आकलन होता है तो मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर आधारित होता है? तो बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा, ठीक है, शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमता को बेहतर से जानते हैं। श्योर सी बात है कि जैसे कि हम कहीं पर पढ़ाते हैं किन्हीं बच्चों को, ठीक है, तो उनको हम बेहतर तरीके से जानते हैं कि इस बच्चे में क्या कमियां हैं, ठीक है, किस चीज़, किस विषय में इसको ज़्यादा महारत हासिल है और किस विषय में इसको नहीं है, कौन सी चीज़ें ज़्यादा समझता, कौन सी चीज़ें ज़्यादा नहीं समझता। जो शिक्षक को उसको पढ़ा रहा होता वही जान पाएगा, बाकी जो बाहरी परीक्षक हैं वो कैसे उनको जान पाएंगे। तो इसका जो जब आकलन होगा तो आकलन तो इसीलिए किया जाता है ना कि हम जो विद्यार्थी है उसी कमजोरियों को जान करके, ठीक है ना, उस पर एक सुधार करें। तो यही बात है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। बाकी आप देख लीजिए ऑप्शन, किसी भी कीमत पर विद्यार्थियों को अच्छे ग्रेड नहीं मिलने चाहिए। देखिए अच्छे ग्रेड नहीं की बात हमने देखिए पहले भी कहा, अच्छे ग्रेड मिलने चाहिए, किसी भी कीमत में विद्यार्थियों को अच्छे ग्रेड मिलने चाहिए, ये भी निगेटिविटी की बात कर रहा, मतलब मिलने ही चाहिए तो अच्छे ग्रेड क्यों मिलेंगे? जब वो आकलन, देखिए आकलन का मतलब ये थोड़ी होता है कि आप उससे अच्छे अच्छे ग्रेड दे दो तो आकलन हो गया, नहीं, उसकी कमियों को जानो, कमियों को जान करके उसमें सुधार करो। विद्यालय बाह्य परीक्षा निकायों की अपेक्षा ज़्यादा सक्षम है, ठीक, देखिए विद्या वाह ये भी मतलब जो है निगेटिविटी की बात कर रहा है। आकलन बहुत किफ़ायती होना चाहिए, यानी आकलन जो है कि ये भी देखिए पॉजिटिव आंसर नहीं है, तो इसका सबसे पॉजिटिव आंसर यही होगा ए। आगे आ, हमारा दसवां क्वेश्चन है, शिक्षार्थी वैयक्तिक विभिन्नता प्रदर्शित करते हैं। वैयक्तिक का मतलब आप जानते हैं व्यक्तिगत होता है, अतः शिक्षक को क्या करना चाहिए? आपके ऑप्शन है, सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए, कठोर अनुशासन सुनिश्चित करना चाहिए, परीक्षाओं की संख्या बढ़ा देनी चाहिए, अधिगम की एक समान गति पर बल देना चाहिए। ठीक, देखिए इसमें दोस्तों बात हो रही है क्वेश्चन आपको सम, पहले आप क्वेश्चन समझा करें, इसके बाद आंसर दिया करें, ठीक। जिस भी अभ्यर्थी को आंसर आ रहा है वह कमेंट के माध्यम से बता दें, इससे आपका रिवीजन होता रहेगा और आपकी क्षमता भी पता चलता रहेगा ताकि आपने कितना पढ़ा है CTET के लिए, ठीक है, आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के योग्य हो या नहीं। आप देखिए, आप प्रैक्टिस अच्छे से करोगे तो आप एग्ज़ाम को क्वालिफाई ज़रूर कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक। बहुत आसान एग्ज़ाम होता है ये। शिक्षार्थियों की व्यक्तिगत विभिन्नता की बात हो रही है। देखिए व्यक्तिगत यानी जो उसका व्यक्तिगत विभिन्नता है, अगर वो प्रदर्शित करता है कोई शिक्षार्थी, ठीक है ना, तो शिक्षक को चाहिए दोस्तों कि वो हर तरह के अपने अनुभव उसके साथ शेयर करे, ठीक है, हर तरह की चीज़ें करे, क्योंकि वह व्यक्ति विभिन्नता की बात हो रही है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन होगा सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना, यानी हर तरह के अनुभवों को जो है उपलब्ध कराना चाहिए, उसको बताना चाहिए। कठोर अनुशासन, देखिए ये तो बिल्कुल कठोर की हमने बात, हमने पहले कहा कठोर को आप तुरंत कट करो, ठीक है। कठोर, निगेटिव नहीं, केवल, ये शब्द आ जाए इनको कट करो, केवल भी आ जाए तो इसको भी हटा दो, कठोर आ जाए इसको भी हटा दो, और ठीक है ये सारी चीज़ें बिल्कुल तुरंत हटा दो। बच्चे की मारने की बात हो उसको तुरंत हटा दो। और इसके बाद है थर्ड जो ऑप्शन था, परीक्षाओं की संख्या बढ़ा देनी चाहिए, ये भी गलत है। अधिगम की एक समान गति पर बल एक समान गति नहीं हो सकती कभी भी। ओके, आगे चलते हैं, तो इसका ऑप्शन आपका पहला ही सही होगा। ओके, आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है। विकास के सिद्धांत की बात हो रही दोस्तों। देखिए आपने अगर पढ़ा होगा विकास का सिद्धांत तो इसमें आप आंसर तुरंत कर लोगे, कमेंट के माध्यम से तुरंत बताइए आप तुरंत। सभी की विकास दर समान नहीं होती है, सभी की विकास दर समान, देखिए नहीं आ गया, ठीक। विकास हमेशा रेखीय होता है, ठीक है। आगे देखते हैं थर्ड, यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है, ठीक, निरंतर कर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है। विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतर संबंधित नहीं है। अब देखिए इसमें निगेटिव देखिए नहीं कई जगह है, तो आपको समझना है आप कैसे आंसर दोगे। विकास का सिद्धांत की बात हो रही, देखिए विकास को आप जानते हैं, विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। जो विकास कभी भी देखिएगा, वृद्धि और विकास में जब आप अंतर समझे होंगे, एक वृद्धि, ठीक है, और विकास में अंतर समझे होंगे आप। विकास हमेशा निरंतर जीवन प्रयत्न चलता ही रहता है, ठीक है, ठीक है।
जो वृद्धि होती है वो एक सीमा तक होती है दोस्तों, ठीक है। जैसे पेड़ है, पेड़ एक लंबा, मतलब जैसे पेड़ छोड़िए, जैसे इंसान है उसकी लंबाई है, ठीक है, एक वृद्धि हुई उसकी, इसके बाद वो जा कर के रुक गई। लेकिन विकास दोस्तों वो चलता ही रहता, निरंतर जो है चलता ही रहता है। तो विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक। तो मतलब ये ऑप्शन आपका तुरंत गायब हो गया, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है, तो ये पहले इसे कट कर दीजिए, ठीक। विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, जीवन पर्यंत चलती रहती है। विकास इंसान का जीवन पर्यंत होता है, हर चीज़ का विकास होता है। देखिए अंग, अब देखिए कभी कभी क्या होता है विकास, लेकिन किसी में मंद होता है, किसी में धीमा होता है, ये होता है। विकास की दर जो है दोस्तों, विकास की दर जब होगी वो समान नहीं होती। हर हर चीज़ की, हर व्यक्ति में विकास की दर समान है। किसी व्यक्ति का विकास ज़्यादा होता है और किसी व्यक्ति का कम होता है। वही दो व्यक्ति होंगे। आपने अपने अगर कोई अभ्यर्थी हमारे टीचर हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, तो उन्होंने अनुभव किया होगा, या आप आगे चल के पढ़ाओगे, आप जब शिक्षक बनोगे तो आप जब आप अनुभव करोगे, देखिए हम तो शिक्षक हैं फ़िलहाल, तो हम हमने अनुभव किया कि कोई बच्चा जो है अगर सेम चीज़ें बताओ तो वो कम जल्दी कैच नहीं कर पाता। सब बच्चों में विकास की प्रक्रिया जो है जो है अलग अलग होती है, ठीक। जैसे एक बच्चा जो है पढ़ कर के दूसरे क्लास में जाता है, सेम चीज़ें बताई जाती हैं, लेकिन जो है सब में अलग अलग चीज़ें होती हैं, ठीक। तो विकास की जो दर है वो समान नहीं होती, किसी में कम विकास होता है, किसी में ज़्यादा विकास होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, बाकी तो ऑप्शन आप देख ही लिए हो। विकास एक रेखी रेखी नहीं होता है विकास, ठीक है। और यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं, निरंतर चलने वाली नहीं आ गया था इसमें। विकास की सभी प्रक्रिया अंतर संबंधित है, नहीं है। देखिए विकास की सभी प्रक्रिया अंतर संबंधित होती हैं, आप याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है जो हैं, मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है जो हैं, ऑप्शन है आपके शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेदात्मक और सामाजिक। संवेदनात्मक, संज्ञानात्मक, आध्यात्मिक, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक, शारीरिक, आध्यात्मिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक, ठीक है। दोस्तों आप इसका आंसर दीजिए, जिस हमारे अभ्यर्थी को इसका आंसर पता हुआ ऑप्शन में इसका आंसर दें। दोस्तों इसका आंसर होगा, हम आपको पहले आंसर बता देते हैं, आंसर ए होगा, ठीक। अब देखिए अब इसका डिटेल जानते हैं कैसे। मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। जो मानव का विकास क्षेत्रों में, देखिए सबसे पहले आपको ज़रूरी है शारीरिक विकास, तो इसीलिए इसमें शारीरिक विकास है। सबसे पहले आपका शारीरिक विकास बहुत ज़रूरी है। देखिए मानव का विकास क्षेत्र, ठीक है, हर क्षेत्र में दोस्तों साथ साथ होता है और हर मतलब आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड संबंधित हैं। जो विकास होता है दोस्तों हर क्षेत्र में होता है और एक दूसरे से अंतर संबंधित भी हैं। अभी थोड़ी देर पहले हम चर्चा किए भी, जो विकास की प्रक्रियाएं हैं अंतर संबंधित होती हैं, ठीक है। इससे पहले जैसे मानव मतलब सबसे महत्वपूर्ण ये है, ठीक है, मानव में कि शारीरिक रूप से तैयार होना चाहिए। कभी कोई कार्य करने के लिए अगर वो शारीरिक रूप से तैयार नहीं होगा तो क्या कोई कार्य कर पाएगा? तो पहले शरीर का विकास होना ज़रूरी है। तो इसमें पहला ऑप्शन है शरीर का विकास। फिर इसमें जब कोई किसी चीज़ के बारे में सोचेगा, किसी क्षेत्र के बारे में सोच सोचेगा दोस्तों, तो संज्ञान मिलेगा। कोई जैसे हमें कोई चीज़ मिली, ठीक, हम कोई बात हमारे सामने आई, किसी चीज़ का मतलब जो है निर्णय लेना, तो पहले हम उसको अच्छे से जानेंगे, संज्ञान में हमारे आएगी ना, संज्ञान में आएगी तब आगे हम कोई बात करेंगे उससे। तो पहले इसके बाद संज्ञाना संज्ञान की बात होती है कि कोई चीज़ को संज्ञान में लेंगे, ठीक है, शारीरिक रूप होने के बाद उसे संज्ञान में लाकर उस पर विचार करेंगे, संज्ञान में लाएंगे, उस पर विचार करेंगे, इसके बाद उस विचारों को सोच समझकर प्रस्तुत करेंगे, ठीक है, सोच समझकर संवेगात्मक इमोशनल सोच समझ करके जो है उसको प्रस्तुत करेंगे। अब इसके बाद बाद में तो समाज आता है, ठीक है, इसके बाद जो है समाज की आवश्यकता होती है। तो मतलब दोस्तों मानव विकास को क्षेत्र में विभाजित किया जाता है, शारीरिक, संवेगात्मक, संज्ञानात्मक और संवेगात्मक और सामाजिक। ये ऑप्शन ए सही होगा। तो आप हमेशा याद रखिएगा शारीरिक विकास होगा, जब किसी चीज़ की बात होगी तो पहले उसको संज्ञान में लाएंगे, संज्ञान में ला करके सोच समझ करके उसको जो है प्रस्तुत करेंगे, फिर समाज की ज़रूरत होगी, ठीक है, प्रस्तुत करने के लिए। आगे चलते हैं। एक शिक्षिका पाठ्य पुस्तक और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है। विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम डैश डैश, ठीक है, पर आधारित है। किस उपागम का मतलब इसमें यह कहा गया है कि एक शिक्षा शिक्षिका पाठ्य वस्तु, ठीक है, और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है, ओके, और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है। विद्यार्थियों इस जानकारी से अपने पूर्व ज्ञान को जोड़ते हैं, कुछ चर्चा करती है और विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से कनेक्टेड करते हैं, ठीक है। यह उपागम है। दोस्तों आप जानते होंगे कि जैसे कि कोई भी व्यक्ति है, अगर वो कोई चीज़ चित्रों के माध्यम से देखता है तो उसके दिमाग में जल्दी छपता है। जैसे हम कोई पिक्चर देखते हैं, कोई मूवी देखते हैं, तो मूवी का हमें डायलॉग तुरंत याद हो जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि चित्रों का मतलब स्पष्टीकरण हमारे दिमाग में जल्दी से भरता है, ठीक है।
तो इसमें यही कही गई है बात, ठीक है, कि एक शिक्षक पाठ्यवस्तु सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है, चित्र दिखाती है, ठीक है, और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है, विद्यार्थियों की जानकारी से अपने पूर्व, और अगर कोई चीज़ हम अच्छे से समझाना है बच्चों को, ठीक है ना, तो हम उसको पूर्व ज्ञान से ज़रूर जोड़ दें, ठीक, ताकि वो नए ज्ञान को सरलता से समझ सके। जब हम पूर्व ज्ञान से जोड़ेंगे उस ज्ञान बच्चे को, तो उस चीज़ नई चीज़ों को अच्छे से ग्रहण कर लेगा। जब वो पहले की चीज़ को जानेगा कि ये, ये चीज़ से संबंधित है, तो वो अच्छे से उसको सरलता से ग्रहण कर लेगा। तो ऐसे में दोस्तों जब ऐसी बात होती है तब ज्ञान निर्माण होता है। हम नया कुछ सिखाने की बात करते हैं तभी पूर्व ज्ञान की बात होती है। अगर बच्चे कुछ नया सिखाना है तो आप पूर्व ज्ञान की बात कीजिए, उसके चित्रों के माध्यम से उसके दिमाग में डाल दीजिए वो बात, तो वो तुरंत बच्चा उस चीज़ को सीख जाएगा, ठीक है। तो ये बात हो रही है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों ज्ञान निर्माण की बात हो रही है, इसका ऑप्शन सही होगा डी, ज्ञान निर्माण की बात हो रही है। अधिगम के शास्त्रीय अनुबंधन ये तो होगा ही नहीं। अधिगम का शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत ही दोस्तों अब पावलोव का था, ठीक है ना, आप इसे जानते ही हैं। पुनर्बलन का सिद्धांत ये स्किनर का था। और सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत दोस्तों ये आपका किस किस मतलब जो है मनोवैज्ञानिक ने दिया था, आप बताइए कमेंट के माध्यम। चलिए आगे चलते हैं। जब बच्चे की दादी उसे उसकी माँ की गोद से लेती है, ठीक, जब बच्चे की दादी उसे उसकी माँ के गोद से लेती है तो बच्चा रोने लगता है। बच्चा के डैश डैश के कारण हो रोता है। किस कारण से रोता है? सामाजिक दुश्चिंत चिंतता, संवेगात्मक दुश्चिंतता, ठीक है, अजनबी दुश्चिंता, ठीक, और वियोग दुश्चिंता, ठीक। पहला सामाजिक दुश्चिंता, दुश्चिंता और संवेगात्मक दुश्चिंता और अजनबी दुश्चिंता और वियोग। क्या होगा ऑप्शन आप दीजिए आंसर, आप कमेंट के माध्यम से बताएं, सारे लोग कमेंट करें। तो इसका आंसर होगा दोस्तों, क्या आंसर होगा? ठीक, बहुत लोग बी बता रहे हैं, ठीक, कोई ए बता रहा है, ठीक, कोई अजनबी और वियोग। तो इसका जो देखिए, जो आपके चाइल्ड डेवलपमेंट या पैडागोजी की जो भाषा है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप जवाब दिया करें। जब कभी भी ऐसी बातें हों, मनोवैज्ञानिक, संवेगात्मक, ठीक है, ज्ञानात्मक, ठीक है, संवेगात्मक, इस ऐसी बातें हों तो वही आंसर ज़्यादा सही होता है। आप इसको हमेशा याद रखिएगा। तो इसका आंसर बी सही होगा, संवेगात्मक दुश्चिंता। अब संवेगात्मक दुश्चिंता क्या होता है, इसको देखिए, कुछ लोग वियोग की बात करेंगे तो यहाँ वियोग की तो हो ही नहीं सकता। सेपरेशन एंग्जाइटी, स्ट्रेंजर, अजनबी, अजनबी की कुछ लोग बात कर रहे हैं तो ये भी नहीं, अजनबी की बात नहीं हो रही है।
छोटे बच-, छोटे बच्चे को वियोग, अजनबी और सामाजिक दुश्चिंता की कोई बात ही नहीं है। छोटा बच्चा तो छोटा, वो क्या जाने अजनबी है कि हमारा कौन है, वियोग की बात भी नहीं जानता वो, ठीक है। इमोशन जुड़ा होता है, छोटे बच्चे में हमेशा इमोशन की बात होती है, वो अपने माँ से इमोशन के साथ, तो इमोशन इस टाइम मतलब जो आपका होगा दोस्तों इमोशन की बात होगी, ठीक है। संवेगात्मक मतलब इमोशन होता है, इमोशन। ये देखिए आप इंग्लिश पढ़ लिया करें तो इंग्लिश से बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। ये देखिए इमोशन, ठीक, यहाँ देखिए इमोशन लिखे ना। आगे चलते हैं। जब वो कि अपनी माँ से मतलब जुदा होगा, अलग होगा, बच्चे की दादी उसे अपनी माँ की गोद से लेती है, दादी लेती है, तो बच्चा रोने लगता है, तो माँ से उसका इमोशन जुड़ा होता है, ओके, ठीक, ये चीज़ है। आगे चलते हैं। शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है अपना, समाजीकरण से तात्पर्य है। समाजीकरण क्या होता है, इससे संबंधित चीज़ें हैं। देखिए यहाँ समाजीकरण की बात हो रही है, ठीक। ऑप्शन है आपके, अपने सामाजिक मानदंड बनाना, समाज में बड़ों का सम्मान करना, सामाजिक वातावरण में अनुकूलन एवं समायोजन, सामाजिक मानदंडों को सदैव अनुपालन करना। देखिए ऑप्शन आप अपने सामाजिक मानदंड या अपने की बात तुरंत इसको अलग कर दीजिए, ठीक है। नेगेटिव बातें हो रही हैं। समाज में अपने बड़ों का सम्मान, ठीक है, ये भी नहीं होगा, बड़ों का सम्मान, सभी का सम्मान, बड़ों का भी करो, ठीक। सामाजिक वातावरण में अनुकूल एवं समायोजन, तो ये ऑप्शन सी सही होगा। सामाजिक वातावरण में अनुकूलन एवं समायोजन की बात होती है, ठीक। सामाजिक मानदंडों का सदैव अनुपालन, ठीक है, ये भी सही है, लेकिन जो पॉजिटिव आंसर आपका सी होगा, ठीक है। अब देखिए कैसे, अब देखिए समाजीकरण की बात होती, जब भी समाजीकरण की बात होगी तो इसका मतलब है व्यक्ति जो है अपने आप को समाज में अनुकूलित करे, समायोजित करे, वही समाजीकरण हुआ, ठीक है। जो समाज के मूलों, आदर्शों, व्यवहारों को सीख करके जो है समाज के अनुरूप ढले, ठीक, अनुकूलित करे, तो यही समाजीकरण। समाजीकरण से तात्पर्य यही है कि व्यक्ति अपने आप को समाज में समायोजित करे और अनुकूलित करे। तो आंसर होगा आपका सी। ओके, आगे चलते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, सोलह नंबर क्वेश्चन है, राज्य स्तर की एक, ठीक है, राज्य स्तर की एक एकल गायन प्रतियोगिता के लिए विद्यार्थियों को तैयार करते समय एक विद्यालय लड़कियों को वरीयता देता है, यह दर्शाता है।
वैश्विक प्रवृत्तियाँ, प्रयोजनात्मक उपागम, प्रगतिशील चिंतन, लैंगिक पूर्वाग्रह। ठीक है, जब भी दोस्तों एक किसी लिंग विशेष को प्रधानता दी जाती है किसी संस्था द्वारा, ठीक है, किसी कक्षा में लिंग के आधार पर किसी को, किसी वर्ग को वरीयता दी जाती है, तो दोस्तों लैंगिक पूर्वाग्रह होता है। आपका आंसर डी सही होगा, लैंगिक पूर्वाग्रह। ठीक, लैंगिक मतलब लिंग के आधार पर किसी को वरीयता देना लैंगिक पूर्वाग्रह। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं तो आप इसको हमेशा याद रखिएगा। बायो वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने, वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं दोस्तों? ठीक, तो ऑप्शन आप दोस्तों वाइगोत्स्की ने दो एक सिद्धांत दिया था अधिगम का, सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। इन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया था दोस्तों। तो आपको मतलब जो है इनके सिद्धांत से ही पता चल जाएगा, ऑप्शन डी सही होगा। ठीक है, इनका ऑप्शन जो है डी सही होगा। इन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, अधिगम का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया था वाइगोत्स्की ने। आप याद कर लीजिएगा। सी से देखिए, बायोगोत्स्की, वाइगोत्स्की ने दोस्तों सामाजिक सांस्कृतिक, ठीक है, अधिगम का सिद्धांत दिया था। इन्होंने कहा था दोस्तों, इन्होंने बालक के संज्ञानात्मक विकास की व्याख्या की थी। जो बालक का विकास है, संज्ञानात्मक विकास है दोस्तों, उस पर व्या-, उसकी व्याख्या करते हुए उन्होंने कहा था, ठीक है, कि किसी बालक का समाजीकरण जिस सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में हुआ होता है उसी के अनुरूप उसमें भाव, विचार, दृष्टिकोण, मानसिक क्षमताओं का विकास होता है। यानी जैसे कि बच्चा जिस समाज में होता है, ठीक है, उसी के अनुरूप जो है उसमें भाव, ठीक है, उसके होते हैं। उसी के अनुरूप जिस सामाजिक परिप्रेक्ष्य में बच्चा पला बढ़ा होता है उसी के अनुरूप उसमें भाव, विचार, ठीक है, वैसे ही विचार एवं दृष्टिकोण वैसा ही होता है उसका, जो दृष्टिकोण वैसा होता है और मानसिक क्षमताएं भी वैसी उसकी होती हैं। ऐसी बात वाइगोत्स्की करते हैं दोस्तों। ठीक है, तो ये सामाजिक भूमिका पर बल देते हैं कि जैसा बच्चे का समाज होगा उसी के अनुरूप उसमें भाव, विचार और जो है मानसिक जो है क्षमताएं होंगी। ओके, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है, एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न विविध विभिन्न या विविध अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है। वह मतलब डैश डैश से प्रभावित है, किस चीज़ से प्रभावित है देखते हैं। देखिए दोस्तों, जो ऊपर वाला क्वेश्चन था, ठीक है, 17, उसका आंसर देखिए यहाँ भी मिलता है। ये देखिए, इसमें जो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन था कोहलबर्ग के नैतिक विकास का सिद्धांत, गार्डनर के बहुबुद्धि का सिद्धांत, वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक। ये देखिए सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, वो सामाजिक उसमें मतलब समाज की उन्होंने प्रधानता दी थी, उस उसकी भूमिका पर बल दिए देते हैं, जैसे समाज होगा बच्चे का वैसे। अभी भी बात की जाती है इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है हर व्यक्ति का जो है विकास होता है। ठीक, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की का सिद्धांत, तो देखिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को आंसर रिलेट कीजिए। शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों के विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण मतलब विविधता की देखिए बात कर रही है, कार्यों का उपयोग करती है। ठीक है, तो प्रभावित है। तो दोस्तों जब विभिन्नता की बात होगी तो प्रभावित होगी, तो ये सेकेंड ऑप्शन सही हो जाए आपका, गार्नर के बहुबुद्धि सिद्धांत। गार्नर ने एक बहुबुद्धि का एक सिद्धांत दिया था, उससे वो प्रभावित है। ठीक है, आप याद भी कर लीजिए, गार्नर ने बहुबुद्धि का कैसा सिद्धांत दिया था, बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था। कोहलबर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था। ठीक है, और वाइगोत्स्की ने सामाजिक संस्कृति सिद्धांत दिया था, पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था। ये सारे आप जो है क्वेश्चन याद कर लीजिए, एग्जाम में पूछे जाते हैं डायरेक्ट। ठीक है, इनके बारे में रिसर्च चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ओके, आगे चलते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन। एक एक शिक्षिका अपने आप से कभी भी प्रश्नों के उत्तर देती है। वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चाएं और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। वह उगा, उगा, उपागम डैश डैश सिद्धांत पर आधारित है। ठीक, क्वेश्चन आप एक बार फिर देखिए। एक शिक्षिका अपने आप से कभी भी प्रश्नों के उत्तर नहीं दे देती है, अपने आप से कभी प्रश्नों को उत्तर नहीं देती है। वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चाएं करती है, समूह में चर्चा करती है, सहयोगात्मक अधि अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। ठीक है, यह उपागम किससे संबंधित है दोस्तों, किस सिद्धांत संबंधित है? आपके ऑप्शन हैं अनुदेशात्मक सामग्री का उचित संगठन, अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करना और भूमिका प्रतिरूप बनाना, सीखने की तत्परता और सक्रिय भागीदारिता। ठीक है, अब आप आंसर दीजिए कमेंट के माध्यम से। दोस्तों इसका आंसर सही होगा। देखिए वो अपने आप से उत्तर नहीं देती है, चर्चा करती है बच्चों के साथ, समूह में सहयोगात्मक अधिगम की बात करती है। जब भी समूह की बात होगी तो इसका मतलब भागीदारिता की बात हो रही है, जिससे हम बच्चों के साथ समूह में बातें कर रहे हैं, यानी बच्चों को अपने साथ शामिल कर रहे हैं, उनको भागीदार बना रहे हैं, तो आंसर डी होगा। ठीक है, देखिए बहुत क्वेश्चन में ही कभी-कभी आंसर मिल जाता है। सहयोगात्मक यानी समूह में चर्चा करना, समझने की ज़रूरत है, तो सक्रिय भागीदारी की बात हो रही है इसमें। किस चीज़ की? सक्रिय भागीदारी। जब वो हम उनके साथ चर्चा करेंगे तो उनको भी भागीदार बना रहे हैं ना अपने साथ, क्योंकि अपने से उत्तर हम नहीं दे रहे हैं, बच्चों से उत्तर मांगेंगे, जब अपने से उत्तर नहीं दे रहे हैं तो इसका मतलब बच्चों से उत्तर चाहेंगे। ठीक है, तो इसका मतलब बच्चे जो है सक्रिय भागीदार हुए कि नहीं हुए। ठीक, आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? शिक्षक, ठीक है, से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है बैठने की उचित व्यवस्था, शिक्षण अधिगम संसाधनों की उपलब्धता, विषय वस्तु या अधिगम अनुभव की प्रकृति, विषय वस्तु में प्रवीणता। ठीक है, देखिए दोस्तों क्वेश्चन है कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? बैठने को देखिए ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक, तो ये कट। शिक्षण अधिगम संसाधनों की उपलब्धता ये भी कट। विषय वस्तु अधिगम अनुभवों की प्रवृत्ति ये भी कट। शिक्षक विषय वस्तु में प्रवीणता, जब भी शिक्षक को विषय वस्तु में प्रवीणता होगी तभी वह अच्छे से बच्चों को पढ़ा पाएगा। यानी शिक्षक जब उस विषय वस्तु में महारत उसको हासिल होगा, उसको अच्छे से समझेगा, जानेगा, तभी बच्चों को अच्छे से समझा सकता है। ठीक, और साथ में उसको अन्य विषय की भी जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। इसीलिए हमें हमसे इतने सारे पेपर लिए जाते हैं, जैसे CTET में हर तरह का नॉलेज हमसे पूछा जाता है, ठीक है, मैथ का भी, ईवीएस का भी, ठीक है, पेडागोजी का, इंग्लिश, हिंदी भाषाओं का, ताकि हमें मतलब अपने विषय के साथ ही साथ अन्य विषयों की जानकारी भी हो। तो मतलब विषय वस्तु में प्रवीणता की बात हो रही, शिक्षक से जब संबंधित बात होगी तो विषय वस्तु की प्रवीणता से ये आंसर डी हो जाएगा। ओके, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है दोस्तों, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। ठीक है, कोहलबर्ग ने मतलब जो है कहा शिक्षक बच्चों में नैतिक विकास कब कर सकता है? धार्मिक शिक्षा को महत्व दे करके, व्यवहार के व्यवहार के स्पष्ट नियम बना करके, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके, कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए उस पर कठोर निर्देश दे करके। ये देखिए कठोर वाला तो तुरंत काट दीजिए, इसको तुरंत हटाओ बाहर। ठीक, चार वाला नहीं सही होगा, पहले हम बता दिए। धार्मिक शिक्षा की जब भी बात होगी, देखिए शिक्षा को धर्मनिरपेक्ष शिक्षा बनाते हैं। कभी भी जो शिक्षक होगा वो कभी एक धर्म को प्रधानता नहीं देगा। धार्मिक शिक्षा की बात कभी कोई राज्य नहीं करता है जल्दी से, तो ये वाला भी कट हो जाएगा। भारत तो करता ही नहीं है, तो भारत की बात हो रही है, पेपर भारत में हो रहा है। ठीक, व्यवहार के स्पष्ट नियम बना करके, व्यवहार के स्पष्ट नियम ये भी देखिए कोहलबर्ग के नैतिक विकास से नहीं संबंधित है। आपका आंसर तीन हो जाएगा। ठीक है, आंसर सी। नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं पर उन्हें शामिल करके। देखिए नैतिक मूल्यों का विकास तभी किया जा सकता है जैसे आप कोई कहानी सुनाओ, ठीक है, प्रेरणात्मक कहानी सुना करके उसको नैतिक मूल्यों को बढ़ावा दिया जा सकता है बच्चों में। ऐसी बात कोहलबर्ग ने कही थी, ये सच भी है। ओके, आगे चलते हैं।
छोटे शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे, ठीक है, समवयस्कों के साथ दोस्तों अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए जिससे वे एक दूसरे के प्रश्नों का उत्तर सीख सकें। ऑप्शन नंबर एक। ऑप्शन नंबर सेकेंड, पाठ्यक्रम को बहुत जल्दी पूरा किया जा सके। थर्ड, वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सकें। शिक्षक कक्षा कक्ष को बेहतर तरीके से नियंत्रित कर सके। ठीक है, अब ऑप्शन क्या होगा कमेंट के माध्यम से बताएं। देखिए दोस्तों, जब बच्चा समवयस्कों के साथ आपसे, ठीक है ना, अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित जब किया जाएगा तो इससे श्योर सी बात है कि उसका सामाजिक कौशल का विकास होगा। ठीक है, तो ऑप्शन इसका थी मतलब जो है थर्ड सही होगा। वे एक दूसरे के प्रश्नों को उत्तर, ये तो देखिए है ही नहीं है। पाठ्यक्रमों को बहुत जल्द पूरा किया जा सकता है, ये भी नहीं है। शिक्षक के कक्षा कक्ष बेहतर तरीके से नियंत्रित कर सकते, नियंत्रण की बात हो ही नहीं सकती। नियंत्रण ये आंसर हमेशा गलत होते हैं, नियंत्रण नियंत्रण वाले आंसर जब भी हों को ऑप्शन में तो वो गलत होते हैं। ठीक, देखिए पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सकेंगे। देखिए जब बच्चा अपनों से बड़े के साथ अंतःक्रिया करेगा, ठीक है ना, तो वो सामाजिक कौशल सीखेगा, कैसे कौन से काम करने हैं, कैसे कौन सा मतलब जो है तरीका क्या है बैठने उठने बोलने चालने का, वो सारी चीज़ें वो सीख जाएगा। ठीक है, तो ये बात सामाजिक कौशल सीखने की बात हो रही है। आगे चलते हैं, तेईस क्वेश्चन नंबर तेईस है, जब एक निर्योग, ठीक है, बच्चा पहली बार विद्यालय आता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? आपकी ऑप्शन है, बच्चे को निर्योगता के अनुसार उसे विशेष विद्यालय में भेजने का प्रस्ताव करना चाहिए, उसे अन्य विद्यालयों से अलग रखना चाहिए, सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चों के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए, प्रवेश परीक्षा लेनी चाहिए। तो आप बताएं इसका जो सबसे उपयुक्त आंसर होगा वो थर्ड होगा। ठीक, सहकारी योजनाओं को विकसित करने के लिए बच्चों के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए। सहकारी योजनाओं को विकसित करने के लिए मम-, उसके मम्मी पापा के साथ चर्चा करें ताकि बच्चे का विकास आगे हो सके। ठीक है, बच्चा निर्योग्य है अभी, ठीक है, पहली बार विद्यालय आया है तो ये सारी चर्चा करेंगे उसके साथ। ठीक है, बाकी ये नहीं होगा कि बच्चे को निर्योग्य के अनुसार उसे विशेष विद्यालय भेजने की ये बात हो ही नहीं सकती कभी भी। अगर निगेटिव की बात हो हम पहले बता दें, उसको कट मार दें, उसे अन्य विद्यार्थी अलग ये भी नहीं होगा, अलग करने की बात कभी नहीं करता है। ठीक है, हमारा शिक्षा शास्त्र। इसके बाद प्रवेश परीक्षा लेनी चाहिए, ये भी बात नहीं है। ठीक है, तो आंसर इसका सही होगा दोस्तों थर्ड। ठीक है, आगे चलते हैं।
आगे जो हमारा क्वेश्चन नंबर है 24, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रियागामत संवेदी प्रेरक अवस्था किसके साथ संबंधित है? ठीक है दोस्तों, पियाजे ने जो एक सिद्धांत दिया था संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, ठीक, इसमें दोस्तों इन्होंने जो बच्चों का विकास होता है उसको इन्होंने चार चरणों में विभाजित किया था, ठीक है ना। इन्होंने कहा था संज्ञानात्मक विभाजन के साथ साथ जो बच्चे का विकास होता है, शारीरिक विकास के साथ साथ उसके संज्ञानात्मक विकास भी होता है, ठीक है ना, उसके ज्ञान का भी विकास होता है। इसलिए उसको जो है चार चरणों में इसमें बांटा था। पहला था इसका, इनका जो पहली अवस्था थी बच्चे की उन्होंने बताई थी, ठीक है, संवेगी गत्यात्मक अवस्था या इंद्रिय जनित पहली जो अवस्था थी जो दोस्तों यही इंद्रिय गा इंद्रिय गामक अवस्था, संवेदी प्रेरक अवस्था, जो फर्स्ट अवस्था थी इंद्रिय गामक अवस्था। सेकंड ये दोस्तों दो से जन्म से लेकर दो वर्ष तक थी, जो पहली अवस्था संवेदी प्रेरक अवस्था जन्म से लेकर दो वर्ष तक थी। और जो सेकंड अवस्था थी दोस्तों उसका नाम इन्होंने दिया था पूर्व संक्रिया अवस्था, पूर्व संक्रिया, ठीक है, अवस्था, पूर्व संक्रिया अवस्था। ये दोस्तों दो वर्ष से सात वर्ष होती थी, दो वर्ष से सात वर्ष तक होती थी सेकंड वाली। और इसके बाद जो थर्ड थी वो दोस्तों मूर्त संक्रिया अवस्था थी, मूर्त, ठीक है, थर्ड जो अवस्था इन्होंने दी मूर्त संक्रिय संक्रिया अवस्था, ठीक है। ये दोस्तों सात वर्ष से लेकर के ग्यारह वर्ष तक थी, ठीक है। और जो लास्ट थी इनकी, इन्होंने इसको कहा था संक्रियात्मक अवस्था, यानी अकारिक संक्रियात्मक अवस्था, ठीक, मतलब ये सारी अवस्थाएं इन्होंने दी थी। और दोस्तों देखिए इनमें जो अब देखिए जो इनकी पहली अवस्था थी उसमें इन्होंने कहा था कि जब बच्चा शुरुआत में होता है तो चीज़ों का अनुकरण करता है, स्मृति मानसिक निरूपण होता है। तो पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, अनुकरण, मानसिक स्मृति और निरूपण। जब देखिए संवेदी संवेदी प्रेरक अवस्था की बात हो रही है, श्योर सी बात है तार्किक रूप से समस्या का समाधान करने की योग्यता होगी नहीं, तो ये आंसर हो जाएगा गलत। विकल्पों के निर्वाचन और विश्लेषण करने की योग्यता ये भी नहीं होगी, बच्चा भी बहुत छोटा दो वर्ष का बच्चा ये सब चीज़ नहीं कर पाएगा। सामाजिक मुद्दों का सरोकार ये भी नहीं कर पाएगा। तो ऑप्शन एक ये अनुकरण करेगा, ठीक है, स्मृति मानसिक निरूपण उसका उस समय होगा, चीज़ों को समझता है। उस समय बच्चा जो है बहुत छोटा होता है, दो वर्ष का होता है, पैरों को हिलाना, ठीक है, ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं। यानी अनुकरण चीज़ों को जैसा देखेगा उसी तरह से अनुकरण करना वो सीखता है धीरे धीरे, ठीक। तो ऑप्शन आपका ऐसा ही हो जाएगा। पियाजे का संज्ञानात्मक विकास की अवस्था आप याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, उसको डिटेल में थोड़ा पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा बस। हम और अपने वीडियो के माध्यम से उनके बारे में हम बताएंगे ज़रूर। ओके, आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 25 है, मानव व्यक्तित्व परिणाम है, जो मानव का व्यक्तित्व का परिणाम है पालन पोषण और शिक्षा का, पहला ऑप्शन अनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का, केवल वातावरण का, केवल अनुवांशिक। देखिए जब केवल लगा तो उसको कट कीजिए, पहले हम बता दिए थे केवल वाले ऑप्शन हमेशा गलत होते हैं। तो दो में से आपको करना है मानव व्यक्तित्व का परिणाम पालन पोषण और शिक्षा का, अनुवांशिकता एवं वातावरण की अंतःक्रिया का। अब आपको इसमें से दोनों में से कोई एक बताना है ऑप्शन क्या सही होगा। तो पालन पोषण और शिक्षा का देखिए ये भी नहीं होगा, मानव व्यक्तित्व की बात हो रही है, पालन पोषण शिक्षा भी नहीं होगा, तो ऑप्शन आपका सेकंड सही हो जाएगा। अनुवांशिक, देखिए व्यक्तित्व हमेशा जो है व्यक्ति का जो होता है अनुवांशिक होता है, ठीक है। अब वातावरण की अंतःक्रिया की बात होगी, कभी भी देखिएगा मतलब जो है मम्मी पापा के जो व्यक्तित्व का प्रभाव बच्चों में ज़रूर होता है, ठीक है ना। जैसे बच्चों मम्मी कोई किसी के पिताजी जैसे हैं, कभी-कभी कुछ हाव भाव भी देखिए उनसे मैच कर जाते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, तो इसका ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 है, 26, ठीक। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्ति, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान, ठीक है, देना महत्वपूर्ण है क्योंकि ऑप्शन है आपके शिक्षार्थी हमेशा समूहों में ही बेहतर सीखते हैं, ही समूहों में ही, देखिए में ही जब जोर दे किसी चीज़ में तो ये भी मतलब आंसर अक्सर गलत होते हैं। शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रमों में ऐसा ही बताया गया है, शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रमों में ऐसा बताया गया है, ठीक है। इसके बाद थर्ड ऑप्शन है आपका, इससे प्रत्येक शिक्षार्थियों को अनुशासित करने के लिए शिक्षकों को बेहतर अवसर मिलेंगे। बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीकों से सीखते हैं। देखिए पूर्व के वीडियो में हम चार, पूर्व के वीडियो बोल रहे हैं, पूर्व के जो अभी क्वेश्चन थे, पहले के क्वेश्चन थे, उनमें ये चर्चाएँ हो चुकी हैं कि बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वो भिन्न तरीकों से ही सीखते हैं। जो देखिए शिक्षण अधिगम प्रक्रिया व्यक्तिगत रूप से ध्यान देता है, आप, आपका क्वेश्चन था शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि दोस्तों बच्चे हमेशा भिन्न, उनका विकास दर भिन्न होता है, अब भिन्न तरीक़ों से सीखते हैं। कभी-कभी कहीं क्या होता है कि हम किसी को सिखा रहे होते हैं तो हो सकता है उस तरीके से वो ना सीखे, कोई दूसरे तरीके से सीखे। कभी-कभी हम बच्चों को मतलब उनकी भाषा में बात करके सिखाते हैं तो जल्दी सीख जाते हैं, और कोई अपनी मतलब साधारण भाषा में ही सीखता है। तो हर व्यक्ति की विकास मतलब जो है अलग-अलग है और क्षमता अलग है, ठीक है। आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? ठीक, प्रकलन का परीक्षण करना, समस्या के प्रति जागरूक प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना, प्रकलन का निर्माण करना। ठीक है दोस्तों, हमेशा जब भी समस्या समाधान करने की बात आएगी तो आपको पहले उस समस्या को जानना होता है। ठीक है ना, समस्या क्या है उसको पहले आप जानिए, संज्ञान में लाइए। हमने अभी थोड़ी देर पहले जो है, पहले वाले जो क्वेश्चन उनमें चर्चाएं की थी कि पहले हमारा शरीर विकास जरूरी है, उसके बाद चीज़ों को हम समझेंगे, जानेंगे, अपने संज्ञान में लाएंगे। अगर कोई बात होती है तो अपन संज्ञानात्मक विकास बहुत ज़रूरी है, संज्ञान में लाइए उनको। ठीक है, तो इसका आंसर आर होगा आपका, देखिए प्रकलन, समस्या के प्रति जागरूकता, यह आंसर हो जाएगा आपका सेकंड। समस्या के प्रति जागरूकता, अगर आप समस्या समाधान करना चाहते हो तो उसमें जागरूक रहिए। ठीक है, उसमें आप जानकारी लीजिए समस्या है क्या, इसके बाद आगे का चरण, ये पहला चरण होता है समस्या समाधान का, समस्या के प्रति जागरूकता। ठीक है, निम्नलिखित में नेक्स्ट क्वेश्चन है 28, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? अनुभाविक, भावात्मक, आध्यात्मिक, व्यवसायिक। कौन सा क्षेत्र है दोस्तों? सीखने का क्षेत्र है। कमेंट के माध्यम देखिए, अनुभाविक नहीं है, भावात्मक है। ठीक है, इफेक्टिव, देखिए आप, आप कभी भी मतलब जब आपको हिंदी नहीं समझ में आए, ठीक है, तो इंग्लिश वर्जन आप ज़रूर देख लीजिए। देखिए यहाँ लिखा हुआ है इफेक्टिव। स्पिरिचुअल नहीं होता है, आध्यात्मिक नहीं है, प्रोफेशनल नहीं होता है और एक्सपीरियंशियल नहीं होता है। ठीक है, एक्सपेरिमेंटल नहीं होता है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा सेकंड। सीखने का क्षेत्र भावात्मक होता है। ठीक है, इफेक्टिव, देखिए यहाँ पर दूसरे भावात्मक यहाँ लिखा है ना, यहाँ इफेक्टिव लिखा है, इफेक्टिव यानी प्रभावशाली। ठीक है, ओके, देखिए यहाँ पर आज ऑप्शनों में बहुत मैचिंग नहीं है, जो इंग्लिश का और हिंदी का जो दोनों लैंग्वेज है दोनों में देखिए सामंजस्य बैठ नहीं रहा है। यहाँ भावात्मक लिखा है, यहाँ इफेक्टिव लिखा है। इफेक्टिव का मतलब होता है प्रभावशाली। ठीक है, तो आप इसको जरूर, जब यहाँ ना समझ में आए तो आप इंग्लिश ज़रूर देख लिया करें। आगे चलते हैं। क्वेश्चन दोस्तों, जब बच्चा कार्य करते समय उबने लगता है तो यहाँ बात का संकेत है। ऑप्शन, संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार बार हो रहा है, बच्चा बुद्धिमान नहीं है, बच्चे में सीखने की योग्यता नहीं है, बच्चे को अनुशासित करने की ज़रूरत है। देखिए बच्चा बुद्धिमान नहीं, नेगेटिव बात हो रही, काट दो जी। बच्चे में सीखने की योग्यता नहीं है, ये भी गलत है। बच्चों को अनुशासित करने की ज़रूरत है, ये भी गलत। देखिए बच्चा जब कार्य करते हुए उबने लगता है तो अनुशासित, इसमें अनुशासन की तो बात ही नहीं हो रही है, ठीक। संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार बार हो रहा है, तो ऑप्शन इस, इसका ए होगा दोस्तों कि कोई कार्य अगर यांत्रिक रूप से बार बार हो रहा होगा तो बच्चा ज़रूर उसमें उबने लगेगा। अगर बच्चे को देखिए खेल के माध्यम से एक प्रैक्टिकली प्रयोगात्मक तरीके से अगर कोई काम होगा, ठीक है, तो बच्चा उसमें जल्दी उबता नहीं है, ठीक है। यांत्रिक तरीके से जब उसको कार्य लिया जाएगा तो उसमें बच्चा उबने ज़रूर लगता है, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं। प्राय आपका ऑप्शन जो क्वेश्चन नंबर है थर्टी, क्वेश्चन है, प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियों डैश डैश की ओर संकेत करती हैं। शिक्षार्थी जो होते हैं उनकी त्रुटियां किसकी ओर संकेत करती हैं दोस्तों? तो इसका ऑप्शन पहले आप सुन लीजिए। वे कैसे सीखते हैं, यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता, सीखने की अनुपस्थिति, शिक्षार्थियों के सामाजिक आर्थिक स्तर, ठीक। तो इसका ऑप्शन आप देख लीजिए, शिक्षार्थी जो हो, शिक्षार्थी जो होते हैं, शिक्षा जो ग्रहण कर रहे होते हैं, उनकी त्रुटियां किस ओर जो है इशारा करती हैं, वे कैसे सीखते हैं, इस ओर। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता, इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती। सीखने का अनुपस्थिति, इसकी बात नहीं हो रही है। शिक्षार्थियों के सामाजिक आर्थिक स्तर की बात नहीं हो रही। मतलब त्रुटियों की जब बात हो रही है तो वो कैसे सीखते हैं, इस ओर इशारा किया जा रहा है। अब देखिए, जैसे कि बच्चा किसी चीज़ में त्रुटि कर रहा है तो इसका मतलब कि टीचर ये समझना चाहता है या मतलब वो प्रयास करेगा कि बच्चों को कैसे सिखाए, मतलब बार बार वो मतलब जो है जैसे गलती कर दिया, ठीक है, तो उसको वही कोशिश करेगा कि कैसे सीखते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन आपका ए ही सही होगा। ये दोस्तों जो 2012 में जो पेपर हुआ था, ठीक है, वो प्रश्न पत्र था जो आपके सामने हमने उसका डिटेल में व्याख्यायित किया। और प्रैक्टिस आप करते रहिए, हम आपको अपने चैनल के माध्यम से करवाएंगे। और अगले वीडियो में दोस्तों 2013 में जो प्रश्न पत्र हुआ था उसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। क्योंकि वीडियो लंबा हो चुका है इसलिए वीडियो के यहीं पर जो है स्टॉप करते हैं। और अगला वीडियो हो सकता आज ही बना दे या तो कल बनाएंगे। आपके 28 तारीख से पहले जो है 2021-22 तक जितने प्रश्न पत्र हुए पेडागोजी के हम आपको करवा देंगे, ठीक। आप इनको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, आपका रिवीजन हो जाएगा। Thanks for watching this video और इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ठीक।